Hello to my YouTube family, कैसे हैं आप सभी लोग, दोस्तों उमीद करता हूँ, सभी लोग मज़े में होंगे, फिर भी कोई बात हो तो नीचे लिख डालो ना है और comment box में, सभी message का मैं पूरा कोशिश करूँगा reply करने का कहते हैं कि कोई चीज अगर पसंद आ जाए तो जादा time नहीं लगाना चाहिए उसको purchase करने के लिए, लेकिन अगर बात करें laptop की जहां पर technology जो है, वो regular change हो रही है, तो ऐसे में थोड़ा सा research करना जो है, वो बनता है, तो आज के इस episode में में बात करने वाला हूँ, अगर आप एक laptop लेने का plan करने हैं, multitasking उससे करना चाहते हैं, बनती editing वगरा, daily के जो काम होते हैं, वो भी आप करना चाहते हैं, softwares वगरा, heavy run करना चाहते हैं, या फिर videos वगरा काम आपका है, तो definitely आज आज आपको अपना एक laptop मिलने वाला है, 25 से 30,000 रुपे तक की range की में बात करने हूँ, तो अगर आपका budget जो है, वो 30,000 से नीचे का है, 30,000 के आसपास तक का है, तो आज definitely आपको अपना laptop जरूर मिल जाएगा, बिना वक्त गवाए, आज का वीडियो में फटाफट स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले जिस laptop की में बात करूँगा, वो है Asus का vivo book और model का नाम 14X409UAEK341T, दोस्तों, अगर model का नाम आपको काफी लंबा लग रहा है, और याद करने में अगर आपको दिक्कत हो रही है, तो नीचे मैं description box में इसकी सारी detail दे दूँगा, तो आप बिल्कुल निश्चीनतों के वीडियो देखिए, और अगर आपको model के बारे में कोई भ processor देखने को मिलता है, जो 2.3 gigaards की frequency पे चलता है, 4 GB के आप आपको DDR4 की RAM देखने को मिलेगी, और जिसको आप 8 GB आ 12 GB तक भी बढ़ा सकते हैं, तो ये बात मुझे काफी अच्छी लगी कि RAM को आप upgrade कर सकते हैं, तो आने वाले टाइम में जब आपको ज़ादा multitasking की ज़रत आपको RAM को बढ़ा भी सकते हैं, एक बात मुझे और अच्छी लगी कि इस laptop में आपको 1 TB की 5400 RPM की hard drive देखने को मिलती है, और वो एक rubber frame के अंदर है, तो laptop जातर लोग move करते हैं, लेके उसको घूमते हैं, तो ऐसे में जब आप उसको लेके घूमेंगे, तो उसको एक काफ़ security से दर मिलेगी, साथ ही आपको SSD hard drive लगाने का अलग से slot भी इस laptop में देखने को मिल जाएगा, तो RAM तो upgrade हो रही है, साथ ही hard drive भी इसकी जो है, आप upgrade कर सकते हैं, जो की काफी अच्छी बात है, बात करते हैं अगर screen के हो, तो यहाँ पर आपको 14 inches की full HD plus की screen देखने को मिलेग तो आँखों पे काफी जोर नहीं पड़ेगा, आपके Ultra HD 620 का आपको graphics भी integrated इस laptop के इंतर देखने को मिल जाएगा, बात करते हैं अगर weight की, तो यह लगबग आपको 1.6 kg का laptop देखने को मिलेगा, और सिरफ 23 mm का इसका थिकने से तो काफी slim laptop आपको देखने को मिलेगा, वैसे आपको 27,990 पे पड़ेगा, latest laptop है दोस्तों, और काफी अच्छा मुझे लगबग full flesh laptop लगा, अगर आपका 28,000 पे के आसपास का budget है, तो definitely आप इस laptop के लिए जा सकते हैं, और हम own करते हैं अपने दूसरे laptop की तरफ, दूसरे laptop के अगर बात करूँ तो यह brand के बारे मुझे करते थे कि आप इस brand का laptop नहीं बताते हैं, दोस्तों मेरे साथ एक छोटा सा issue है, और वो issue यह है कि जातर में बड़े brands के laptop आपको suggest करता हूँ, या फिर वो laptop जिसके काफी अच्छे reviews चल रहे होते हैं, तो इस brand को लेकि मैं अभी तक इतना satisfy नहीं था, मतलई इतने मेरे को सही वो feedback नहीं मिल रहे थे, लेकिन अब काफी time से मैं इसको देख रहा हूँ, marketing दर review कर रहा हूँ, तो finally मैं कह सकता हूँ, काफी अच्छा feedback मेरे को इस laptop का मिल रहा है, और configuration तो बहुत ही कमाल है, 30,000 रुपे के आसपास की range के अंदर, आपको Core i5 का processor इस laptop के अंदर देखने हो मि अवीता के laptop के बारे में, और ये है अवीता Cosmos N514A1IN502P, पूरी configuration की बात करो तो Intel Core i5 का 7th generation का processor इस laptop के अंदर आपको देखने हो मिलेगा, जिसके अंदर 1.2 GHz की, जो है, base speed होती है, लेकिन इसको आप 3.2 GHz की max speed तक boost भी कर चकते हैं, Full HD की screen इसमिर आपको देखने हो मिलेगी, 1080 pixel की 14 inches की, साथ ही आपको 8 GB की RAM देखने हो मिलते हैं, जिसको आप 16 GB तक बढ़ा भी सकते हैं, 256 GB की SSD hard drive आपको देखने हो मिलती है, जिसको भी आप upgrade कर सकते हैं, Windows 10 का genuine आपको support भी देखने हो मिलेगा, अगर बात करता हूँ battery backup की, तो इसमिर आपको 10 घंटे का battery backup देखने हो मिलने वाला निकी, एक दिन आपको बड़े अराम से निकाल देगा, दोस्तों, laptop के वारे में अगर बात करूँ तो काफी अच्छी यह आपको look and feel के साथ आता है, मेटल finish के साथ यह laptop आपको देखने हो मिलेगा, weight भी काफी कम है, लगबग 1.5 kg के आसपास का weight इसका देखने को मिलता है, प्राइस जो अभी थोड़ दिन पहले इसका 39,990 पे प्राइस था, अभी 30,000 से थोड़ा सा उपर चल रहा है, 30,900 के आसपास का चल रहा है, तो आप इसका प्राइस जो देख लिजेगा, थोड़ा सा up-down होता रहता है, इसका link में नीचे description में देता हूँ, तो जाके detail में चेक कर लिजेगा, 30,000 के आसपास में Core i5 के processor के साथ, SSD hard drive और 8GB RAM और 10 गंटे का battery backup, definitely full HD plus screen के साथ ही आपको काफी अच्छी deal है, आप इस laptop के लिए जा सकते हैं, खास कर वो लोग जो editing करना चाहते हैं, या फिर high multitasking का काम करना चाहते हैं, या फिर software थोड़े से Photoshop टाइक पर चलाना चाहते हैं, तो definitely वो इस laptop के लिए बिलकुल बिंदास जा सकते हैं, बड़िया आपके editing इस laptop के अंदर हो जाएगी, और ये upgrade भी बड़े easily हो जाएगा आने वाले time में, और अब हम बात कर रहेते हैं अपने तीसरे laptop के बारे में, दोस्तों तीसरे laptop के बारे में बात करूँ, उससे पहले मैं एक suggestion आपको देना चाहता हूँ, कभी भी आप कोई laptop खरीदे, तो उसके अंदर एक चीस का ज़रूर ध्यान रखिया कि वो upgrade कितना हो सकता है, नॉर्मली जब हम एक नया laptop लेते हैं, तब तो उसकी performance काफी अच्छी आती है, यार इसकी speed तो काफी कम है, ऐसे में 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 को RAM इसकी बढ़ानी चाहिए, या हमारे को कुछ और इसके अप्ग्रेड करना चाहिए, और उस टाइम पर अगर वो upgrade ना हो, तो काफी मन दुखता है, क्योंकि आपने थोड़ टाइम पहले ही काफी पैसा खर्च किया है, तो ऐसे में इस चीस का जरूर ध्यान रखेगा कि जो भी आप laptop ले रहे हैं, उसके अंदर RAM कितनी upgrade हो सकती है, hard drive कितनी upgrade हो सकती है, speed मतले कितना आप boost up करा सकते हैं, या फिर आने वाले टाइम में आपको कोई उसके अंदर add-on card लगाने तो उसके अंदर लगा सकते हैं कि नहीं लगा सकते हैं, तो ऐसे मैं काफी ध्यान रखता हूँ जब मैं laptop के बारे में suggestion दे रहा होता हूँ, कि ये कितना upgrade हो सकता है, तो ये मेरा suggestion था और बात कर लेते हैं, जैसा कि मैंने बुला अगले laptop के बारे में, तो वो है आपका Lenovo IdeaPad S145, जो कि 26,344 रुपे का आपको देखने को मिलेगा, काफी मिर को ये अच्छा laptop लगा, लुक वाइस अगर मैं बात करता हूँ, तो Core i3 7 generation का आपको प्रोसेसर इस laptop के अंदर देखने को मिल जाएगा, जो कि 2.3 gigaards की frequency पे चलता है, 15.6 inch की आपको full HD anti-glare screen देखने को मिल जाएगी, एक तो screen जो है full HD की है, दूसरा 15.6 inch की screen के अंदर एक काफी अच्छी बात ही होती है, आपको numeric keypad अलग से देखने को मिल जाता है, तो अगर आपको numbers का काम करना है, calculator वगरा काम करना है, तो फटा-फट बड़ी ही तेज़ speed के साथ उसके अंदर कर सकते हैं, बात करते हैं, गर operating system की, तो आपको Windows 10 का lifetime edition इसके अंदर देखने को मिल जाएगा, तो genuine आपको Windows मिल रही है, pre-loaded HDMI port, USB port, USB 2, USB 3, card reader वगरा, Wi-Fi, LAN port, सब इसके अंदर मिलने वाले हैं, और हमेशा की तरह Lenovo के IdeaPad series में, जैसे 180 degree का hinge आपको मिलने वाला है, तो आप touch-hand दिखा सकते हैं, laptop जो है, वो सिरफ इतना नहीं खुलेगा, आप पूरा 180 degree तक उसको खोल सकते हैं, तो presentations वगरा में भी काफी काम आता है, 1.8 kg के आसपास का इसका weight है, तो weight भी कुछ जादा नहीं है, और साड़े 5 गंटे के आसपास का आपको battery backup भी देखने को मिल जाएगा, तो 26,000 रुपे के आसपास के अंदर Lenovo का IdeaPad, और यह Acer Aspire 5, यह Slim Series के अंदर आ जाता है, मतलि पतले से laptop है Acer के, A51552K, दोस्तों यह laptop आपको 28,990 रुपे का देखने को मिल जाता है, इसके अंदर आपको Core i3, 7th Generation का processor देखने को मिल जाएगा, जो की 15.6 inch की Full HD Plus screen के साथ आता है, अच्छी बात यह है कि आपको इस laptop के अंदर 1 year international warranty देखने हो मिलेगी, तो आप इंडिया, इंडिया के भार भी कहीं पे होंगे, तो आपको warranty लेने में कोई दिक्कत नहीं आएगी, दूसरी बात जो मुझे काफी अच्छी लगी इस laptop के अंदर, अपग्रेड जो है, वो कुछ जादा ही हो रहा है, लाप्टॉप मतली, 4 GB की तो इसे नहीं इन बिल्ट RAM है, लेकि उसे आप 8 GB या, 12 GB या, 16 GB नहीं, 32 GB तक बढ़ा सकते हैं, जी हाँ, इस laptop की RAM को आप 32 GB तक अपग्रेड कर सकते हैं, साथ ही आपको SSD hard drive का support देखने हों मिलता है, 256 GB की आपको SSD hard drive देखने हों मिलता है, इसको भी आप बढ़ा सकते हैं, अपग्रेड कर सकते हैं, अब दोस्तों जो लोग जानते हैं कि नॉर्मली जो 5400 RPM की hard drive होती है, SSD hard drive होती हैं, इनमें क्या फरक होता है, उनकी लिए तो ठीक है, लेकिन जिनको नहीं पता, मैं आपको बता देता हूँ, कि जब आप normally hard drive के साथ, normal hard drive के साथ, जब windows boot up होती हैं, लगो 45 seconds का आपका time लेती है, वहीं जब आप SSD hard drive के साथ window boot करते हैं, तो सिरफ 7 से 8 seconds के अंदर आपका window पूरा boot हो जाता है, तो ऐसे में ये Acer का जो laptop है, 4 GB से लेके 32 GB तक RAM इसे अंदर अपग्रेड हो रही है, 256 GB की SSD hard drive देखने हो मिल रही है, Intel Core i3 7 generation का processor देखने हो मिल रहा है, तो definitely multitasking के लिए, editing के लिए, ये day-to-day use के लिए बहुत ही शांदार laptop आपका हो सकता है, अगर बात करता हूँ बाकी configuration की तो यहाँ पर आपको Windows 10 जो है pre-installed मिल जाएगी, यानि की genuine window का support भी इस laptop के लिए देखने को मिल रहा है, 1.8 kg के आसपास का इसका weight है, अगर मैं screen की बात करता हूँ तो काफी narrow bezel है, और latest अगर बात करता हूँ type C का support भी इस laptop के इंदर आपको देखने को मिल जाता है, बाकी Wi-Fi, LAN, HDMI port, Bluetooth, card reader, webcam, वो सभी आपको मिलने वाले हैं, तो full-fledged laptop है, 28,990 रुपे का आपको यह देखने को मिल जाता है, इसका भी link मैं नीचे description में देदूँगा, और बात कर लेते हैं अपने पाँचवे laptop के बारे में, अच्छा पाँचवे laptop के बारे में बात करने से पहले मैं एक चीज़ भूल गया, जो पहला हमारा laptop था, Asus का VivoBook, उसके दर आपको fingerprint scanner भी देखने हो मिलता है, जो कि मुझे काफी अच्छा लगा, अगर मैं honestly बता है, तो security के point of view से आप उसको भी choose कर सकते हैं, बताना भूल किया था, तो काफी important point था, इसलिए मैंने आपको बता दिया, उसको मैं भूलना नहीं चाहता था, और अब बात कर लेते हैं, अपने पांचों laptop के बारे में, जो है HP का 14Q, यहाँ पर आपको Intel Core i3-7 generation का processor देखने हो मिलेगा, साथ या आपको 4GB की LPDDR4 की RAM देखने हो मिलते हैं, इसको आप RGB, आप 12GB तक बढ़ा सकते हैं, 1000GB यानि की 1TB की आपको hard drive देखने हो मिल जाएगी, साथ या आपको genuine Windows 10 और साथ ने Microsoft Office का support भी देखने हो मिल जाता है, यानि की Word, Excel, PowerPoint, XS वगरा भी आप इसके अंदर pre-loaded हैं, उसको चला सकते हैं, 14 इंचिस की आपको HD screen देखने हो मिलेगी, साथ घंटे के आसपास का battery backup इस laptop के अंदर आपको देखने हो मिलने वाला है, लगबग डेड़ की लोगे आसपास का वेट है, बाकी Bluetooth, Cardator, Wi-Fi, LAN, Modem, HDMI port, सभी के सभी इसके अंदर आपको support देखने हो मिल जाएंगे, 29,990, 30,000 रुपे का budget है, तो लगबग 10 रुपे कम, मदाई 30,000 ही मान सकते हैं, आपको ये laptop HP का देखने हो मिल जाएंगा, HP का brand जो है, वो काफी strong है दोस्तों, अगर आप HP के लिए जाना चाहते हैं, तो ये laptop आप जा सकते हैं, बाकी ये थो वो 5 laptop, जो 25,000 रुपे से लेके 30,000 रुपे तक की range के अंदर, आज की तारिक में काफी अच्छा कर रहे हैं, इन में से, आप अपनी पसंद के रिशाब से laptop चूज कर सकते हैं, अगर confusion है, तो नीचे comment box में लिखके मुझे बता सकते हैं, मैं आपके message का reply ज़रूर करूँगा, time थोड़ा सा उपर नीचे हो सकता है, but I will try my level best to give answer to each and every message, इसी तरीकी के videos देखने के लिए आप चैनल को subscribe कर सकते हैं, मैं मिलता हूँ आपसे, और एक चीज़ में आपको बताता हूँ, आपका like जो है, वो मेरी हिम्मद बढ़ाता है, अगर आपको वीडियो थोड़ा साभी पसंदा तो वीडियो like कर सकते हैं, मैं मिलता हूँ बहुत जल्दी आपसे next वीडियो के अंदर,